Welcome to all of you. Option trading में अगर आपको सफल होना है तो कुछ चीज़ों को ध्यान में रखना है। इसमें सबसे पहला है कि आपका सेटअप क्लियर होना चाहिए। आप जिस भी सेटअप के ऊपर काम करते हैं सिर्फ और सिर्फ उसी सेटअप के ऊपर आपको प्रैक्टिस करना है। आपको इधर उधर से कहीं भी डिस्ट्रैक्ट नहीं होना है। जो आपका सेटअप है उसी के ऊपर प्रैक्टिस कीजिए, उसी के ऊपर महारत हासिल कीजिए, तब जाके आपको अपने ट्रेड के ऊपर कॉन्फिडेंस आएगा। और दूसरा है optiontrading में कि आपका पोजीशन साइजिंग। जैसे एग्जाम्पल के लिए अगर आपके अकाउंट में एक लाख रुपया है तो जो भी आप ऑप्शन ट्रेड करोगे उसमें जो पैसे आप लगाओगे वो पाँच हज़ार रुपये से ज़्यादा का ना लगाओ। आप पाँच हज़ार रुपये का जब ऑप्शन बाई करोगे और मान लो एक्सपायरी में तीन चार दिन है, मान लो आपने ऑप्शन बाई किया, आपका जो भी डायरेक्शन है आपके सेटअप के हिसाब से, अगर आपने ऑप्शन बाई किया, मान लो वो किसी वजह से डाउन आ गया, तो अगर आपका क्वांटिटी कम है तो आपको डर नहीं लगेगा और आप उस पोजीशन के साथ होल्ड कर पाओगे। और आप देखोगे अगर दो तीन दिन एक्सपायरी है और अगर आपको ट्रेंड क्लियर है तो ट्रेंड के साथ अगर आपने पोजीशन लिया है, डाउन भी आ गया है, उस पोजीशन को होल्ड करोगे तो आने वाले एक से दो दिन के अंदर आपको दिखेगा कि वही ट्रेड आपका पॉजिटिव रहेगा। लेकिन अगर आप क्वांटिटी बढ़ा दोगे तो क्वांटिटी बढ़ाओगे, जैसे ही क्वांटिटी बढ़ाओगे क्या होगा कि जैसे ही थोड़ा सा अगर डाउन आएगा आपका डर बढ़ जाएगा और आपका जो दिमाग है जो संतुलित है वो असंतुलित हो जाएगा, वो जिगजैग जिगजैग करने लगेगा। कभी आपको फियर आएगा, फिर ग्रीड आएगा, फिर आएगा, ग्रीड आएगा, तो आप सस्टेन नहीं कर पाओगे और आप मल्टीपल ट्रेड करोगे बार बार। जैसे मान लो नीचे आया तो आप कॉल के पोजीशन से हट के पुट में आ जाओगे, फिर पुट लोगे, वहां से रिवर्स होगा, फिर कॉल में घुसोगे, मल्टीपल ट्रेड करोगे, बार बार ट्रेड करोगे और आप अपना कैपिटल लूज कर जाओगे और आपको कॉन्फिडेंस आ ही नहीं पाएगा। अगर आपका पोजीशन साइजिंग छोटा रहेगा और आप धैर्य के साथ उस पोजीशन के साथ टिकते हो और जो भी आपने डायरेक्शन है आपके सेटअप के हिसाब से उसके साथ बने रहते हो, तो आप देखोगे अगर सेम डे में नहीं आए तो नेक्स्ट डे, नेक्स्ट डे नहीं आए तो दो दिन के अंदर आपको प्रॉफिट बन जाएगा। और आप optiontrading में तभी सफल हो पाओगे जब आप पोजीशन को बैलेंस्ड लेवल पे लोगे और उसके साथ टिकोगे, तभी जाके आप optiontrading में सफल हो सकते हो। कोई कितना भी मास्टर हो जाए, कितना भी टेक्निकली स्ट्रांग हो जाए, जब तक उसका ये पोजीशन साइजिंग और जो कंसिस्टेंसी है वो मेंटेन नहीं रहेगा तब तक वो optiontrading से पैसे बना ही नहीं सकता। निन्यानवे परसेंट लोग जो लॉस करते हैं वो दूसरों को देख के अपना ट्रेड प्लान करते हैं। कोई बड़ा प्रॉफिट दिखा रहा है तो उसको जाके मोटिवेट हो गए और उसको देख के कॉपी करने लग गए। ऐसा नहीं होता है। आपको पोजीशन साइजिंग कम करना है, आपको ट्रेड के ऊपर कॉन्फिडेंटली टिके रहना है और जब वो ट्रेड प्रॉफिटेबल हो जाए तभी आपको एग्जिट करना है। कई बार होगा कि लॉस होगा, तो स्टॉक मार्केट में संभावना का गेम है। तो संभावना ये रहता है कि आप दस ट्रेड लेते हो और अगर आपका सेटअप सही है तो दस में से कम से कम सात ट्रेड आपके सही होंगे। तो जैसे पाँच हज़ार रुपये का आपने कॉल लिया है तो पाँच हज़ार रुपये का कॉल हो सकता है तीन बार जीरो हो जाए, तो पंद्रह हज़ार रुपये आपका गया। अगर आपके पास एक लाख है, पंद्रह हज़ार गया तो भी आपके पास पचासी हज़ार है।
लेकिन सात बार ऐसा होगा कि जो आपका पाँच हज़ार रुपया है वो दस हज़ार रुपया हो जाएगा, पंद्रह हज़ार रुपया हो जाएगा, कई बार बीस हज़ार रुपया हो जाएगा। तो आपके टिकने के ऊपर है। तो आप देखोगे दो से तीन महीना अगर इसी प्रैक्टिस को आप कंटिन्यू करते हो तो दो से तीन महीने में आप देखोगे कि जो आपका कैपिटल है एक लाख का कैपिटल, वो दो लाख, तीन लाख, चार लाख इस तरीके से बढ़ना चालू हो जाएगा। और धीरे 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 जैसे आपका तीन चार महीना कंसिस्टेंट आप प्रॉफिट में हो, तब जाके वो पाँच हज़ार से आप धीरे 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 बढ़ा सकते हो, दस हज़ार की तरफ जा सकते हो, पंद्रह हज़ार की तरफ। लेकिन ये ध्यान रखना है कि पाँच परसेंट से ज़्यादा आपको एम्प्लॉय नहीं करना है एक ट्रेड में। अगर आप दो तीन महीना आप कर लोगे, आपको खुद को एक कॉन्फिडेंस आ जाएगा और आप किसी भी लेवल पे बड़े ट्रेड लेने में डर नहीं लगेगा और एक समय आएगा जब आप किसी भी लेवल पे जा सकते हो। तो optiontrading में सफलता का यही दो मूल मंत्र है। पहला है कि आप जिस भी सेटअप के ऊपर काम करते हो उसी के ऊपर टिकिए, और दूसरा है कि आपका position sizing, position sizing balanced है तो डेफिनेटली आपको कॉन्फिडेंस लेवल ज़्यादा रहेगा और आप जो भी ट्रेड लोगे उसके साथ टिकोगे, और जब टिकोगे तभी आप optiontrading में सफलता की ओर बढ़ सकते हो। आप सभी के लिए ढेर सारी शुभकामनाएं। Thank you.
For complete learning, you can join our master class, link in the description below.